नमश्कार में आपके साथ रेशम और स्वागत है आप सभी का N27 भक्ती में घर में पैसे रखने के लिए अक्सर लोग तिजोरी बनवाते हैं और अपना सारा कीमती समान पैसे सहित उस तिजोरी में रखते हैं लेकिन अक्सर लोग तिजोरी के पास कुछ ऐसी चीज़े रख देते हैं जिससे उन्हें धनहानी का सामना करना पड़ता है ऐसे में लोगों को पता होना चाहिए कि तिजोरी में या उसके आसपास किन चीज़ों को नहीं रखना चाहिए कहा जाता है कि तीजोरी में मा लक्षमी का वास होता है और इसलिए तीजोरी का इस्थान बहुत सोच समझ कर चुना जाता है क्योंकि तीजोरी के पास रखी कुछ चीजों के कारण घर में नकरात्मक्ता का प्रभाव बढ़ता है और इस कारण धन संपत्ती में नुकसान जहलना पड़ सकता है आईए जानते हैं तीजोरी के पास कौन सी चीज़े नहीं रखनी चाहिए पहली चीज़ है जाडू तीजोरी में मा लक्षमी का वास होता है ये तो हम सभी को पता है वास्तुन यमों के मताबिक तीजोरी के पास कभी भी जाडू नहीं रखनी चाहिए हम तीजोरी में धन, पेशा या कीमती समान रखते हैं उसके पास जाडू रखने से परिवार पर देवी लक्षमी की कृपा नहीं मिलती है ऐसा करने से धन की हानी होती है इसके साथ ही तीजोरी के पास जाडू रखने से भगवान कुवेर की कृपा भी नहीं मिलती बलकि कंगाली चाह जाती है दूसरी चीज है जूटे बरतन अगर आपके तीजोरी के आस पास जूटे बरतन रखे हैं तो साफधान हो जाईए क्योंकि जूती शास्त्र के अनुसार तीजोरी के पास रखे जूटे बरतन आपको कंगाल बना सकते हैं साथ ही इस बात का भी धियान रखे कि गलती से भी जूटे हातों से तीजोरी को नाच हुए वास्तु शास्त्र के अनुसार घर में जिस स्थान पर तीजोरी रखी होती है उसके आस पास गंदे बरतन या फिर जूटे बरतन नहीं रखना चाहिए जहां मा लक्ष्मी का वास होता है वहां हमेशा सफाई होनी चाहिए वास्तु नियमों के मुताबिक देवी लक्ष्मी का वास वही होता है जिस स्थान पर साफ सफाई रहती है ऐसे में देवी लक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए अपने घर या दुकान में हमेशा सफाई रखे तीजोरी के पास कभी भी गंदे बरतन ना रखें तीजोरी को कभी भी जूटे हातों से ना चुए ऐसा करने से धनहानी होने की आशंका बनी रहती है इससे मालक्ष्मी रूट जाती है काला कपड़ा हमारे हिंदु धर्म में काले कपड़े को बेहत अशुब माना गया है इसलिए किसी भी शुब काम में काला कपड़ा इस्तमाल करना वर्जित होता है ऐसे में वास्तु शास्त्र के अनुसार तिजोरी के आसपास कभी भी काले रंग की कोई भी चीज रखना अशुब हो सकता है तिजोरी में रखे धन या गेहनों को काले कपड़े में नहीं लपेटना चाहिए तीजोरी में कोई भी चीज रखना है तो उसे लाल रंग के कपड़े में लपेट कर रखना चाहिए लाल रंग देवी लक्षमी का पसंदीदा रंग माना जाता है तिजोरी में मालक्षमी का वास होता है और तिजोरी के भीतर हमेशा लाल रंग के कपड़े का इस्तमाल करना चाहिए तिजोरी के अंदर या बहार भूलकर भी काले रंग के कपड़े का उपयोग नहीं करना चाहिए इस से मालक्ष में रुष्ट हो जाती हैं और आपको धन संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी वह हमें कमेंट करके जरूर बताए उमीद है आप हमारे इंदी गई जानकारी को जरूर फॉलो करेंगे ऐसे ही जानकारी के लिए देखते रहें एन ट्वेंटी सेवन भक्ति